हेलो फ्रेंट्स केसे हैं आप हमारे यूट्यूब चेनल में आपका स्वागत है आज हम बात करते हैं कि प्रेग्नेंसी के 9 महीनों में खुद को हेल्दी रखने के लिए क्या करना चाहिए कंस्यू करने के बाद 9 महीनों की प्रेगनेंसी को हेल्दी बनाये रखना किसी चुनोती से कम नहीं होता है प्रेगनेंट होने के बाद दिमाग में बस यही आता है कि अब मुझे क्या खाना चाहिए कैसे exercise करनी चाहिए और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए अगर आप पहली बार मा बन रहे हैं तो आपके लिए ये जानना और भी ज़्यादा ज़रूरी होता है कि healthy pregnancy के लिए आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए यहां हम आपको गर्बावस्ता को हेल्दी बनाये रखने और 9 महिनों के दोरान सिसू के स्वस्त विकास के लिए जरूरी टिप्स बता रहें स्वस्त और फीट रने के लिए एक्ससाइज से बहतर और कोई तरीका नहीं है प्रेग्नेंसी में बढ़ने वाले वजन को भी एक्ससाइज से कंट्रोल किया जा सकता है विज़े सग्यों की माने तो नियमित व्यायां से मा और शिशू दोनों स्वस्त और सुरक्षित रतें स्वस्त जीवन से लिए का सीधा प्रभाव बच्चे की सेहत पर पड़ेगा गर्भती महिलाओं को तंबाकू सिग्रेट और सराब का सेवर नहीं करना चाहिए प्रेग्नेंसी में सराब पिने से मा की रख्त वाहिकाओं से एलकोल शिशू की रख्त वाहिकाओं में पहुंच सकता है जिसे फीटल एलकोल सिंड्रोम हो सकता है एसा प्रेग्नेंसी के नो महिनों में लगाता सराब पिने से होता है सिग्रेट शिशू तक पहुशने वाली अक्सिजन और रक्त प्रवाव को प्रभावित कर सकती इसलिए बेतर होगा कि आप गर्भा उस्ता के दोरान इन सभी चीजों से दूर रहे स्वास्त का सबसे बड़ा दुस्मन है तनाव यानि स्ट्रेस स्क्राइब कर लिजे थैंक यू